ओके गुड मॉनिंग फ्रेंट्स आज हम सोशियोलोजी के चैप्टर टू के बारें बात करेंगे तो जो सोशियोलोजी का आरेस मेंस के लिए जो इसलिए बसे वह हम कंप्लीट करवाने वाले हैं आपको तो सोशियोलोजी के चैप्टर टू है उसमें हमें सामाजिक और स्वा सस्कर्तिक मुल्यों के जन नीतिया गुल जो भी लोक बन जाती है तो ौह धीरे धीरे जैसे तौक flock ुझ जाकर परांपरा बन जाती है या पर्था बन साथिये तो धीरे-धीरे जैसे रूडी लोका चारीया आचारीया व्यवार में आ जाती है लोग का चार मतलब व्यक्ति के व्यवार में आ जाती है और रूडिया बन जाती तो उसको जैसे हम एकजम्पल ले सकते हैं बाल विवा पती वर्ता नारी गुंगट परता आधी क्या है अपने समाजीक और सांस्कृतिक मुल्य माने जाता है जैसे समाजीक और सांस्कृतिक मुल्य इन जैसे जैसे समाज डेवलोप होता जाता है तो यह रूडिया अर्ति जाती है जैसे आजकल बाल विवा शती परता आधी का विरोध हो रहा है इसके वाज़ेसे यह देरे-देर खतम हो रही है तो देरे-देर यह अमार्र लोकचार और र प्रताओं का रूप ले लिया है और यही प्रताओं देरे-देरे क्या होती परंप्रा के रूप में डेवलप हो जाती और परंप्रा से क्या होता समाज के जो व्यक्ति है उनके अंदर धहरे और शाहस में वर्दी होती है और यही परंप्राओं क्या है धरम, विचार, दर्श होते हैं एक ईक पीड़ी से डूसरी पीड़ी में अस्तेनांत्रित होते रहेते हैं और सेक्स्ट बात करेंगे फैसन तता-धुन क्या है फैसन आदू निगता की प्रिचाइक है फैसन आदूनीकता की हरबर्ण इस्पेंसर ने फैसन को पुरातन रूर्या और और नवीन परता के मद्य की योजिक कड़ी का है तो फैसन के पुरादमन रूडिया और नवीन परता के मद्य योजिक कड़ी का कारिय करती है तो ये हरबर्ड इस्पेंसर का दोस्तों नाम मेंसंद करना अगर सामाजी और सांस्कर्तिक मुल्यों का आदार के बारे हम बात करे तो Herbert Spencer का mention करना जब कोई नई डिजाइन आती है तो सर अपर नम कुछ लोग ही प्रियोग करते हैं उसे क्या बोलेंगे धुन कहते हैं उसे क्या कहेंगे हम धुन और यही धुन जब अधिक संक्या में लोगों द्वार अपना ली जाते हैं तो उसे क्या कहेंगे फैसं बन जाता है ओके फ्रेंट्स तो इस तरह हमने बात किया था सामाजी के और स्वांशकर्तिक मुल्य आसे सम्के क्या आदार है तो शे आदार के बारे में बात किया पहला जन नीती या लोकरिती second लोकाचार या रूडिया, third परताये, fourth प्रम्पराये और sixth बन था धरम, विचार और दस्रंजोड की अमें प्रमपरागत रूप से प्रापत होते हैं और sixth इज फैसं तदा धुन और फैसं आदुनिक्ता की प्रेचायक है और हरबर्ट इस्वेंसर ने फैसन को पुरातन रूडिया और नवीन प्रताओं के मद्या की योजक कड़ी का है और जो फैसन इनिशली जो जब अधिक संक्या में लोग स्युकार करते हैं तो फैसन बन जाती है आपके मांक्स क छांसे स्युकार को में तो उन संस्युक्त है च्रार के दोर्वा समझार को'S आध़ा दायग्राम में और दूसरा और आपके आणशन रॉटिंग्मे लेखेंगे तो इसमें टिचर का अकरशक लगेगा और आपके मांकस के चांसेट बढ़ जाते हैं तो हो सके तो आप भी ऐसे ही लिखने की कोशिश कीजिएगा इससे आपके माक्स भी बढ़ते हैं और जो यहाद होता है वो भी इजीली हो जाएगा और समझ में भी आपको अच्छे से आएगा तो इस तरह हम बात करें समाजिक और संस्कृतिक मुल्यों का क्या हम अत्तों है तो यह क्या है भोतिक संस्कृतिका मैतों को बढ़ते हैं जैसे टीवी हो गया कार हो गया आधी क्या हो गया आज के समाज में प्रतिष्ठा के सूचक हो गया इससे क्या भोतिक विकास होता है संस्कृतिक और जो भोतिक विकास होता है उसी से समाज उनंतिक करता है जैसे दिरूरत होगी समाज में और प्रतिष्टा के सूचक के रूप में माना जाता है जैसे आपके पास कौन सा मुबाइल एंडशेट यूज करें कौन सा लैप्टॉप यूज करें कौन सी कार यूज करें तो इससे क्या है रोजगार के साधन भी बढ़े हैं और नहीं नहीं इससे समाज में परिखन होता है और कोई भी बी समाज यह जाती है उसमें एक तरह का खाता है कोई बी जाती है उसकों शानशकर्ति करता है और व्यक्ति की सामाजिक भूमि का निदयरन करते ही व्यक्ति से समाज को बीआव एक्सफ़क्टेशन है ये ये उसकी भूमी का कंद्र दार्ण करते हैं सामाजिक और सांस्कृतिक मुल्य, नेक्स्ट वन दे हम बात करें, व्यक्ति विशेश प्रश्थिती में अपना सामाजिक उतरदाइतों कैसे पूर्ण करता और समाज कैसी अपेक्षा करते हैं, जैसे एक पिता होने के नाते पिता से क्या अपेक्षा की जाती है बैटे के लिए उसको एजुकेशन देना है उसका विकास करना है आधी और बैटा होने के नाते पिता के परती उसका क्या दाईटू बनता है जैसे बुड़ापे में पिता की सेवा करना ये सभी सामाजिक और और संक्रतिक मुल्य को मैतधू हिए शिक्त, समाजिक नियंत्रण व्यक्ति पर इस्थापित होता है। पर समू या समाज नियंत्रन इस्तापित करता है उसका निstraval शांजित आस्रान का निधार्ण और धाहर तो यह समाजिक और सांस्कृतिक मुल्य उस पर गयर बाम कारिक ते Bush को निधारीत टें और बाल विवावा पर रोक लगी ऐसे यह दीरे दीरे चेंज होते हैं और समाज में गत्वाजिक और संस्कृतिक मुल्यों में भी गती शीलता पाई जाती है समय के साथ परिवर्तित होते रहते हैं जो मुल्य समाजिक उत्थान में साहिक है उन्ही को अपनाना चाहिए जो मुले समाजिक उत्थान में साहिक है उनी को अपनाते हैं मानवी आफशक्ताओं की पूर्ती करते हैं यह मानवी आफशक्ताओं की पूर्ती करते हैं जैसे सारीरिक डिमांड और समाजिक डिमांड कैसे भीयाओ करना धरंदर्षन आधी को व्यक्ति समाज से ही शीकता है और यह समाजिक और संसकॉटिक मुल्य के रूप में कारे पर करते हैं व्यक्तियों में भीनता समाज वह संसकॉत क Africans ले अलग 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 तरह की प्रकृती पाई और संस्कृति अलग अलगे western culture अलगे और इंडिन culture अलगे इस तरह इसे व्यक्तिव में भीनता पाई जाती ही तो यह भी decide कौन करता समाजिक और संस्कृतिक मुल्यों में मुल्यों के मैंतो के बारे में बात किया तो यहँ है मैं तो है पहला बहुतिक संस्कृति है मैं तो बहुतिक संस्कृति को बढ़ावा देता है समाज में एक रूपता आती है व्यक्ति का विभार और प्रगति में शायक है और व्यक्ति की समाजिक टो पूर्ति करते हैं और व्यत्तित्युष्ट का निर्माण करते एंदेखर व्यत्तियों में भीनता समाज वसंसकति कारण ही अहीं है तो हमने बात किया यह समाझी कोसंसकतिक मुल्यों के विर्फटो कि अने इस से से इसाम्य गon मुले तो इस तरह हमारे चैनल से जुड़े रहें के लिए प्लीज हमारे चैनल को लाइक और शेयर करें हम आपको समास अस्तर का complete syllabus for arrangements करवाएंगे तो हमारे चैनल से जुड़े रहें प्लीज थेंक्यू